हेलो स्टुडेंट्स वान सेगेंड वेलकॉम बेक टो जीके टूपर सेबेन तो स्टुडेंट्स आजी आमें किछी इंपोर्टाण इवेंट अंडर गवर्नर जेनरल अफ इंडिया ए विशोरे किछी जानीबू तो फास्ट आमें डिसकोसन करीबू वारेन हेस्टिंग्स को तो वारेन हेस्टिंग्स रो सासन कर्जो केते मोश्या मध्यों तो पीट्स इंडिया एक्ट 1784 अनुसरे वी वारेन हेस्टिंग्स भारत को आस्टिंग्स ब्रोड दा डूआल गवर्मेंट सिस्टम टू एन एन्ड बाई एनफोर्सिंग दा रेगुलेटिंग एक्ट 1773 तो डूआल गवर्मेंट सिस्टम कता किया आनी थिले भारत कून एड़ा हूचंधी वारेन हेस्टिंग्स ले कि वारेन हेस्टिंग्स इच डिस्टिक डिूरींग हीज टेनौर से गवर्णर जेटरल अव इंडिया तो जहता से जोने गवर्णर जेनरेल थेले भारतरो त्यनु से कंड करते ले जमिदर्स वे एर गीवेन जुदिसियाल पावर तो जमिदर मानों कू जुदिसियाल पावर दियाज़ा एड़ शिभिल एड पिर्मिनाल कोर्ट्स विर ऐस्टाबलीज्ड विश्टीक lange विधिए शिषिर्ण फैस्रीटेइओ नुटै बुटै क्रिमिनाल कोर्ट्सुप ऩून। अंद पैसुए तो इंगलीश एबब पैसुए मानमका मध्यर ए प responsible of the criminal court now is dangerous… Chinese के इबाँ पेशुआ मारों को मध्य भी देन देखिवा Lord Cornwallis को बिष रहे Lord Cornwallis तर्यृ 55 नि को डोला उन टेस उख्या कर अब बेंगल कथा कोहिले लोड करनुवालिस कथा आमें बुजिवा तो एटी तिला डूआल गभर्मेंट सिस्टम, एसेटिक सोसाइटी, जुडिसियाल पावर, जमिदार्स पावर्स, अटरिटी अप पूरिंदर एती की इंपोर्टन वारन हिस्टिंग्स रे देन लोड करन करनुवालिस रे पर्मानेंट सेटलमेंट आप बेंगल बाचिरोशताई बंदः वस्टा जोटा ओडियारे कोहाजाई, दन इंट्रोडक्शन आप सिबिल सर्विस, सिबिल सर्विस रो इंट्रोडक्शन करितीले लोड करनुवालिस, करनुआलिस इस कौल्ड दा फादार सिबील सरविस इन इंडिया तेवे फाधार ोफ सिबील सरविस बाई जू यूपेसी आखकोण OPSC यह सबू जूँआ सिबील सर्विस एग्जाम रहीची वह सिबील सर्विस रहीची शविटारोफ फाधार कहाघू कुअ हाजय न लोड कोर्न वालेंस कुअ फाधार बलीकु जाए सिबिल सर्विस रो दन न्यू पोलीस सिस्टम वाज इंट्रोडूस इन सेवेंटिन नाइटीवान सत्रा सएकानवे मसी आरे न्यू पोलीस सिस्टम मध्यों इंट्रोडूस होई थिला यू लौड कॉर्नोलेंस को दरा धन थाड अंगलो मैसूर वार एंट्रिटी अब स श्रिरंगा पत्नम एबंग श्रिरंगा पत्नम रो चुक्ति गुटे है थिला दर एस्टाबलीसमेंट अब एपिलेट कोड एंड लोयर ग्रेड कोड इटा इम्पोटांड तो आंको समयरे एपिलेट कोड एंड लोयर ग्रेड कोड रो एस्टाबलीस है थिला दर लोड वेल्सली, लोड वेल्सलीं को विशारे किछी, important points कौन कौन सबूर होई ची देखिवा, ना introduced the subsidiary alliance systems to achieve British promontancy, ता subsidiary alliance systems कु किये introduced करी थिले, ना लोड वेल्सली, 4th Anglo-Maisur war है थिला आंको समबरे, 3rd Anglo-Maisur war है थिला, Lord Cornwallis इंको समबरे, एबंग Lord Welshलीं को समबरे, 4th Anglo-Maisur war है थिला, तो पेस्वा मनंको सही तो बैस्इन मनंको वुड़े ट्रीटी वा चुकती है थिला, देस्क्राइब्ड हिमसेल्फ ए बेंगोल टाइगर, तो बेंगोल टाइगर कोही ले कहां को बुझाए, ना लोड वेल्सलीं को बेंगोल टाइगर कोही ले बुझाए, तो बहुत ही इंपोर्टांट, इस तिन्टा सारा जितिकिया में पढ़ले, लोड कर्नवालेश, लोड वेल्सली, एमानम करो बेंगोल वार्टान निहाति भावरे लागुची तो एटा इंपोर्टांट रोहिवो, देन लोड विल्योम बेंटिक को विश्वरे जानिवा, आंकरो सासनो कार जियो के बेट हुँ, ना अठ्वास अठिष मष्यर 325 स मष्य ओडियरे सासनो कार जियो, आंकर ठिला, तो ही वाज फास्ट गोभर्नर जेनरल अप इंडिया, मोलेश्वार्ण माशा अपेल बेंडिया, आजल लोड वील्याम बेंटिक खास्थ गोभर्नर जेनरलल अप इंडिया, Ebolized Provincial Courts of Appeal and Circuit Setup by Cornwallis Appointment of Commissioner of Revenue and Circuit तो ये कौन करी थिले ना Revenue Commissioner को Eppointment System कथा कही थिले एबंग कौन उच्छेद करी थिले ना Provincial Courts of Appeal जो एपिल हवा पाई बाग कोन सी तरजमा हवा पाई जो कोट सब रही ची सेगुडा कुसे Ebolize करी थिले He carried out social reform such as Ebolization of सत्ती तो सत्ती दाह प्रथार उच्छेद करी थिले केते मस्यारे जुडा अठरस अंत्रिस मस्यारे विद धा हेल्प अब राजा राममहन राई तो कहांको हेल्प रे वा राजा राममहन राईंको हेल्प पाई की से कण कर थिले नाई सत्ती दाह प्रथाकुसे उच्छेद करिया पाई चाही थिले बेंटिक प्लेस्ट विल्यम विल्यम स्लेमेन इन चार्ज अप दा अपरेशन ओप एलिमिनेट दागलमेन्स बेट्विन 18 और 1836 मोर देन 3000 थाग्स वेर कनभिक्टेड जो ठग मने थिले ठग दड़वली गुटे दड़व थिला जोटे की विल्यम वेंटिक को समय रह थिला तो बेंड फिमेल इन फेंटिसाइड इन 1829 तवे फिमेल इन फेंटिसाइड इन फेंट मने कण नहीं जो सिशु हत्या करा जाओ थिला तो सही समय रह इडागुसे बें करी थिले शे बह तेवे जों English टा ओफिसियाल लांग्वेज भारतर होई थिला तो एटा कहा समयरू होई थिला लोड विलियम बेंटिक को समयरू होई थिला तेवे एटी इम्पोर्टान्ट रहुची सती दाव प्रता बा सती प्रता जो कहिली आउगोटे आउकोण नाई जों आमारो फिमेल एटा गुटे बा भुण होत्या गुटे थिला एटा इम्पोर्टान्ट रहे बो आउकोण नाई इंगलीस ता जों चकेन्ड लांग्वेज भाबरे होई भारतरो तसे इटा गुटे इम्पोर्टान्ट रहे बो देन लोड अक्लान्ड लोड अकलांड, 386 बायालिस्मस येभी शासन करी थीले, फास्ट आंगलो आफगान वार, प्रतम आंगलो आफगान वार हे थीले लोड अकलांड को समयरे, इस गोटे ही इमपोटन्ट, देन लोड डेल हाउसी, लोड डेल हाउसीं को विशारे जाणिवा केची, बहुत ही इम बा लोड डेलाहॉसी कथा कईले से जणे आर्किटेक्ट्स थिले आर्किटेक्ट्स मने जो मने बिल्डिंग्स कु डिजाइन करनती बा बड़ बड़ बिल्डिंग कु डिजाइन करनती देन डिजूरिंग लोड डेलाहॉसी टेनियोर फास्ट रेल्वे लाइन फ्रम बंबे टु थाने जो प्रथम रेल्वे लाइन टा होई थिला बंबेरु थाने पर जन्तो ए डेलाहॉसीं को समयरे होई थिला अठ्रसो तेपनमसियारे एन इन्दा समयर कल्गत्ता एनड अग्रा वेर कनेक्टेड बाई टेलिग्राफ एवं सही समयरे बास्यी बोर्चरे कण हे थिला ना कल्लीकतारु अग्रा पर जन्तो प्रथम टेलिग्राफ कनेक्टड बाईक्शन होई थिला Second Anglo-Sikh War 1849 was port in which the Sikhs were again defeated and Lord Dalhousie annexed the whole of Punjab to the British administration Second Anglo-Sikh war which was again defeated and Lord Dalhousie annexed the whole of Punjab to the British administration He introduced doctrine of love very important and captured satara then Jaipur and Sambalpur, Udaipur, Jhansi and Nagpur This was the first state to fall under the policy of doctrine of love Then established postal system in India which made communication easier The postal system was established by Lord Dalhousie Postal system introduced by Lord Dalhousie Then I would say that 17 was the first state to fall under the doctrine of love Then I would say abolished titles and pensions and widow remarriage act Then made similar is the summer capital of British India In 1854, Urds Despach was passed which provided the proper system of education from the school to the university Toi, the University of the university of the university The Urds Despach Commission was established by the school to the school to the university The Urds Despach Committee was established by the public works department The public works department was established by the Lord Dalhousie आंको जनिवा तो एतिकी ही इंपोर्टांड अच्छी लॉड डेल हाउसी लॉड विलियम बेंटी इमानंको विशार है तो विडियो टिकेमिती लगला विडियो को कमेंट करीकी जनेवे एबंग छोट्या लाइक मध्यो करतेवे एबंग जदी चैनल नुआ आच्छंती चैनल को मध्या सब्स्राइब करतेवे जहां पर लेकिए बढ़िया विडियो आउत्र है अपनमाने पाई परिवे धन्यवाद